नमस्कार, स्वागत है आपका DTW 24 news के चुनावी एक्सप्रेस में और मैं हूं आपके साथ अभिजीत। अभी हम पहुंचे हैं मधुबनी जिले के लौकहा विधानसभा क्षेत्र में और हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जीडीएसएफ के प्रत्याशी आलोक यादव, जो कि हमारे साथ बात करेंगे और हम इनसे बात करेंगे जो मौजूदा राजनीतिक स्थिति है उस पर, बिहार की जो राजनीतिक गतिविधियां हैं उस पर और लौकहा विधानसभा क्षेत्र की क्या स्थिति है उसको लेकर हम बात करेंगे। तो बहुत बहुत स्वागत है आलोक जी आपका।
नमस्कार, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार।
आलोक जी, हम आपसे जानना चाहेंगे कि आप यूथ हैं और आपको क्या लगता है कि क्या होना चाहिए लौकहा विधानसभा क्षेत्र में और पूरे बिहार में यूथ को लेकर के जो अब तक नहीं हुआ?
देखिए, सबसे पहले तो जहाँ तक मैं अभी दौरा चल रहा है हमारा हमारा तो पुराना रहा है, हमारे फादर भी तीस सालों से आशीर्वाद मिला है यहाँ की झंझारपुर की जनता से, तो पाँच पाँच बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और मंत्री बनने का सौभाग्य मिला है। और जब वो मंत्री बने थे तो सबसे पहले उन्होंने गरीबों के लिए ही काम किया था, दो रुपये किलो गेहूँ, तीन रुपये किलो चावल, जो आप लोग अच्छी तरह जानते हैं, जो पूरे देश में लागू हुआ था। और अभी तो हम दस बारह साल से हैं नहीं वहाँ, तो इस इसलिए जब हम घूमते हैं तो हमें नज़र आता है लौकहा में क्यों हमें पिछड़ापन या बैकवर्ड थिंकिंग आती है। लौकहा कभी भी विधायक नहीं देता, हमेशा वो मंत्री देता है। लौकहा से कोई भी विधायक बनता है तो सीधा जाके मंत्री बनता है। उसके बावजूद भी अगर ये कहा जाए कि हम नेपाल के बॉर्डर पे हैं इसलिए पिछड़े हैं या हमारा डेवलपमेंट रुका हुआ है, जो हमने पंद्रह साल बीस साल पहले मेरे फादर ने पुल पुलिया सड़क बनाया था, उसका रिपेयरिंग वर्क तक आज तक उन्होंने रिपेयरिंग वर्क तक शुरुआत नहीं किया। दूसरी बात, समस्या वहाँ लौकहा में इतनी है कि एक पीएससी हॉस्पिटल है, उसमें बेड की भी सुविधाएं नहीं है वहाँ पर, वहाँ पे इमरजेंसी सुविधाएं नहीं है, वहाँ पे लेडीज़ डॉक्टर की व्यवस्था नहीं है, महिला डॉक्टर नहीं है वहाँ। आज हमारे माता बहनों को अगर ज़रूरत पड़ती है तो आज भी हम लोग दरभंगा जाना पड़ता है उनको, रात के दो बजे तीन बजे मान लीजिए लेबर पेन भी होता है, उसके लिए भी देखिएगा लोग, गरीब लोग गाड़ी अपने भाड़ा पे करके जाके दरभंगा जाते हैं, पटना जाते हैं, वहाँ पे उसको सही इलाज नहीं हो पाता है। तो ये सब चीज़ें मैंने महसूस किया। ऊपर से जो क्राइम बढ़ते जा रहे हैं लगातार, आप देखे होंगे अभी करवाही पंचायत में भी एक तेरह साल की बच्ची के साथ रेप हुआ है, उसमें भी हमने ये इस चीज़ को महसूस किया है कि क्या यहाँ लौकहा में एक महिला थाना क्यों नहीं होना चाहिए, क्यों नहीं निर्माण हुआ अभी तक महिला थाना का, जबकि हमारी तो ये प्राथमिकता है, हमारे मैनिफेस्टो में है। अगर हमें लौकहा की जनता मालिक अगर हमें आशीर्वाद देती है तो सबसे पहला काम तो हम महिला थाना खोलने का काम करेंगे, उसका निर्माण करने का काम करेंगे, जिससे 24 घंटे में अगर महिलाओं पर कोई अत्याचार हो तो उसकी निदान करे, तो इसकी सुनिश्चित हो।
आलोक जी, एक करवा सा सवाल है आपसे। सवाल ये है कि जिस तरह से देवेंद्र प्रसाद यादव जी जो आपके पिताजी हैं, वो काफ़ी साल केंद्र में रहे हैं, उनकी काफ़ी सारी देन है जो आज गरीब गुरबों को उसका लाभ मिल रहा है।
और आपके परिवार से भी लोग यहाँ प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। लेकिन जिस तरह से अभी उनका गठबंधन हुआ है ओवैसी जी के साथ में, ओवैसी जी का जो कहा जाए कि बैकग्राउंड है, जिस तरह से वो बयानबाजी करते हैं, जिस तरह से वो राजनीति करते हैं, उन्हें हिंदू विरोधी राजनेता के रूप में माना जाता है। खुले तौर पे पूरे भारत में यही छवि है उनकी कि हिंदू विरोधी वो टिप्पणियां करते हैं। लेकिन ऐसे में यहाँ आप उनके साथ गठबंधन में हैं, तो क्या लगता है कि हिंदू वोट आपको मिलेगा?
नहीं नहीं, ऐसे तो आप देखिए, मुझे जहाँ तक मैंने भी उनकी स्पीच सुनी है और बहुत गौर से सुनी है, मुझे नहीं लगता कि कभी वो हिंदू विरोधी कभी बोले हों। बाबा भीमराव अंबेडकर के संविधान के खिलाफ अगर उन्होंने एक वर्ड बताया हो, एक भाषण दिया हो, तो आप मुझे बताएं वो कौन सा भाषण है और कहाँ पर है। ये सब इनके हथकंडे हैं जो क्या हिंदू, अब आप हिंदू में कट्टरवादी नहीं है क्या? ये आरएसएस कौन क्या है आप मुझे बताइए। आरएसएस का जो पैंसठ साल हो गया आज़ादी के, अभी तक उन्होंने तिरंगा नहीं फहराया उन्होंने अपने आरएसएस जो नागपुर में इनके ऑफिस हैं। तो ये सिर्फ एक कौम को टारगेट लेके, और देखिए बाबा ये आज़ादी के अभी 73 इयर्स हो गए हैं, उसमें पहला मुझे लग रहा है कि मौलाना आज़ाद के बाद पहला एक ऐसा लीडरशिप आया है जो पार्लियामेंट में जो मुसलमान हमारे भाई हैं, अल्पसंख्यक भाई हैं हमारे, उनके हक हकूक़ की आवाज़ वो पार्लियामेंट में लगातार उठाते रहे हैं।
लेकिन आ, हमेशा देखा जा रहा है कि लोग कहते हैं कि इनका जनाधार नहीं है और ये पूरे देश में इनका जो है सो नेटवर्क है, मतलब इनकी पार्टी का नेटवर्क है। जनाधार की बात करें तो इनको बस एक सीट बिहार में मिली है, तो ऐसे में क्या लगता है आपको कि इनका जनाधार है या नहीं है, कुछ फायदा आपको इनके गठबंधन से मिल सकता है कि नहीं?
बिल्कुल है, आप उपचुनाव में देख लीजिए, सबको पता है यहाँ पे कि उपचुनाव, जब वो उपचुनाव निकाल सकते हैं, और आप देखिए पार्लियामेंट में जब महागठबंधन की बात आप, बहुत लोग ये भी कहते हैं वोट कटवा की बात जो कर रहे हैं, आप ये देखिए अगर महागठबंधन में एक सीट अगर वो कांग्रेस वहाँ से किशनगंज से निकाल पाती है तो सिर्फ ये ओवैसी साहब के कारण निकाल पाती है, क्योंकि अगर वो खड़ा नहीं करते, अख्तरुल इमाम साहब खड़े थे वहाँ, तीन लाख वोट आया। आप चलिए एक मिनट के लिए निर्दलीय ले लीजिए उनको, और सभी पार्टियों की मैक्सिमम लोगों की जमानत जब्त हो गई थी लोकसभा में। एक सीट महागठबंधन जो कह रही है वो एक सीट नहीं निकाल पाती है बिहार में। ये तो ओवैसी साहब का धन्यवाद करिए कि एक महागठबंधन का सीट निकल गया, तो हमें आप कैसे बी टीम कह सकते हैं वो?
तो मतलब ये जो एक सीट मिली है महागठबंधन को, वो वो सीट आप क्या कहते हैं कि एआईएमआईएम के बदौलत?
बिल्कुल, आप देख लीजिए अख्तरुल इमाम साहब ने तीन लाख, करीबन तीन लाख के करीब वोट लाए हैं। अगर वो नहीं लाते तो जदयू वाले आप जानते सरकार में थे, सब कुछ थे, कुछ भी आप समझते हैं चुनाव किस प्रक्रिया से होता है। तो वो बिल्कुल आजकल के यूथ लड़के हैं, कुछ लोग हैं जो ऐसे कुछ ही लोग हैं, मैं सबकी बात नहीं करूँगा, लेकिन दस परसेंट है कि भावनाओं में बह के वोट इधर से उधर हो जाता है। तो वो हो सकता था कि नहीं निकले। कांग्रेस कांग्रेस ने साढ़े तीन लाख के करीब था, जदयू का मुझे लग रहा है तीन लाख पंद्रह हज़ार वोट आया था, इनका तीन लाख के करीब था। अगर ये नहीं लाते तो तीन लाख वोट कहीं ना कहीं तो ट्रांसफ़र होना ही था, तो हो सकता था वो सीट भी नहीं आती महागठबंधन को।
बिल्कुल बिल्कुल आलोक जी, आ, हम अब राज्य की राजनीति की बात को छोड़ करके फिर वापस फुलपरास आते हैं। फुलपरास को लेके आपका विजन क्या है? आप यूथ हैं।
फुलपरास में तो चलिए हमारे रामकुमार यादव जी लड़ रहे हैं और वो ज़मीन के नेता हैं, और मैं भी फुलपरास में हमारा घर है, लेकिन मेरा ननिहाल और ममहर मेरा लौखा में है। और बचपन से मैं ज़्यादातर फुलपरास आता था तो दादी और से मिल के सीधा <laughs> मैं अपने ननिहाल चला जाता था, और वहाँ से मेरा बहुत लौखा से भी मेरा बहुत ऐसा ही लगाव है जैसा मेरा फुलपरास से लगाव है।
ठीक है, फुलपरास आपका घर है, इसको लेकर आपका लगाव है। अब आपकी क्षेत्र की बात करें हम लौकहा की, लौकहा को लेकर आपका क्या विजन है?
लौखा को लेके देखिए, सबसे पहले तो इतने वर्षों में एक भी डिग्री कॉलेज हमारे लौखा में नहीं आई। अगर मुझे वहाँ की जनताओं का आशीर्वाद मिलेगा तो और युवाओं का, तो सबसे पहले तो देखिए सदन में भी मैं युवाओं की आवाज़ को उठाने का काम करूँगा और सड़क पर सदा संघर्ष के माध्यम से उनकी आवाज़ बनने का काम करूँगा। दूसरा है शिक्षा पे मेरा बहुत ज़्यादा जोर है। वहाँ जो सरकारी स्कूल्स हैं वो बद से बदतर हालत में है, कोई देखने वाला नहीं है उनको। सरकारी स्कूल से आप केजरीवाल आप देखिए दिल्ली में आए, किस तरीके से सरकारी स्कूल आज इतने अच्छे हो गए कि प्राइवेट से ज़्यादा अच्छे स्कूल सरकारी स्कूल दिखते हैं। और इसमें हमारे यहाँ के गरीब बच्चे हैं, वो अगर शिक्षा प्राप्त करेंगे और जब शिक्षा प्राप्त करेंगे तभी वो देश का भविष्य बन सकते हैं। हम हर 15 अगस्त और 26 जनवरी को बच्चों के सामने कहते हैं कि आप देश के भविष्य हैं, लेकिन देश के भविष्य को तो संवारना भी पड़ता है ना, उसके लिए शिक्षा सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हमारा ये है कि सरकारी स्कूलों को चुस्त दुरुस्त किया जाए। दो लाख टीचर अभी खाली हैं, आप देख रहे हैं, मतलब सरकारी टीचर की रिक्त स्थान भरी हुई है, लेकिन तब भी टीचरों का बहाल नहीं है। आज हम स्कूल भेज भी देते हैं अपने बच्चों को तो ए, तीन क्लास में एक टीचर की नियुक्ति है, तो बच्चे को अगर हम स्कूल भेजते भी हैं तो वो कहाँ से शिक्षा ग्रहण कर पाएंगे। इसीलिए इसकी सुनिश्चित होनी बहुत।
नीतीश जी कहते हैं लगातार कि उन्होंने शिक्षा व्यवस्था को जो है सुदृढ़ किया है बिहार में। पोशाक योजना की बात करते हैं, साइकिल योजना की बात करते हैं, मिड डे मील की बात करते हैं, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए मिड डे मील चलिए वो तो बहुत आवश्यक है, ज़रूरी भी है। मिड डे मील दे के तो हम बच्चे को भेज देते हैं और हमारे सब लोग भेज भी रहे हैं जितने भी हमारे, लेकिन मिड डे मील देना और साइकिल देने से शिक्षा हम कितना दे पा रहे हैं अपने बच्चों को, टीचर की नियुक्ति कितनी है, टीचर का स्थान क्यों इतना खाली है, वैकेंसी क्यों नहीं फुलफिल करते हैं, इस पे जोर देना चाहिए। खाली क्यों दो लाख टीचर की।
आलोक जी, अब इस पर हम एक एक सवाल बीच में आपको मैं टोकूंगा कि आपकी आपकी शुरुआती शिक्षा कहाँ से हुई?
मैं दिल्ली केंद्रीय विद्यालय गोल मार्केट से, जब मेरे फादर 1989 में फर्स्ट बार लोग पार्लियामेंट गए थे तो हम उस टाइम मुझे लगता है कि मैं सात या आठ साल का हूँगा, आठ आठ नौ साल का हूँगा, तो हम लोग दिल्ली चले गए थे, मैं और मेरे भाई, तो हम दोनों ने वहीं केंद्रीय विद्यालय गोल मार्केट से पास आउट किया।
अच्छा, वो आठ साल आठ साल से पहले आप तो गांव में रहे होंगे, आपकी प्राथमिक शिक्षा आपकी गांव में हुई होगी?
बिल्कुल बिल्कुल, मैं नहीं, पटना में हुई थी, क्योंकि मेरे जन्म से पहले मेरे फादर यहीं फुलपरास विधानसभा 1977 में वो एमएलए बन गए थे। आपको याद होगा जो जननायक कर्पूरी ठाकुर जी के लिए उन्होंने तीन माह के अंदर अंदर में इस्तीफा भी देने का काम किया था, क्योंकि उनका यही सोच थी कि वो जात से जमात की तरफ हमेशा राजनीति को लेके गए।
उन्होंने कर्पूरी ठाकुर के लिए अपना सीट छोड़ा था।
बिल्कुल बिल्कुल, इस, इसी से उसी टाइम से ये साबित हो गया था और लोग जानने लगे थे कि ये एकमात्र ऐसा लीडर है कि जात से जमात की तरफ ये राजनीति ले।
अच्छा ठीक है आलोक जी, कोई नहीं, आप भले ही पटना में आपने पढ़ाई शुरू की, लेकिन आपको क्या लगता है कि जिस समय आप या मैं जब स्कूली पढ़ाई कर रहे थे उस समय की शिक्षा व्यवस्था, उस समय जिस तरह के शिक्षक स्कूलों में थे और आज शिक्षा व्यवस्था, आज की जो शिक्षा व्यवस्था है उसमें कितना अंतर?
नहीं, उस समय भी ये नहीं कह सकते कि बहुत ज़्यादा ख़राब था इस शिक्षा व्यवस्था, उस समय भी ठीक था। मुझे तो इनफैक्ट लगता है इस समय जो बिहार की शिक्षा व्यवस्था है वो ज़्यादा ख़राब है। उस समय भी क्लास में हमें टीचर्स मिलते थे, हमें पढ़ाते थे, हमें होमवर्क मिलते थे, हमें चेक करने वाले मिलते थे, फिर हमारे पेरेंट्स देखते थे उस चीज़ों को। आज की डेट में तो शिक्षा का शिक्षा है ही नहीं बिहार में, इसलिए यहाँ के लोग दरभंगा भेज देते हैं अपने बच्चों को, पटना भेज देते हैं पढ़ने के लिए, और जो ज़्यादा होता है तो उनको दिल्ली भेज देते हैं। लेकिन दिल्ली लोग चीज़ों का ऐसा माहौल है कि पेरेंट्स अगर साथ में नहीं हो, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ फिर, लेकिन वहाँ 50 परसेंट से ज़्यादा है कि ऐसे माहौल में गलत रास्ते पे भी बच्चे जा सकते हैं।
तो जो सामर्थ्यवान हैं वो अपने बच्चों को दिल्ली या पटना भेजेंगे, लेकिन जो आम लोग हैं जिनकी आम आय है तो वो तो अपने बच्चों को या तो प्राथमिक स्कूल में पढ़ाते हैं या छोटे मोटे जो कॉन्वेंट स्कूल हैं उसमें पढ़ाते हैं। तो हम ये आपसे पूछना चाह रहे थे कि जिस तरह से शिक्षक, हम इन पर नहीं जाएंगे कि ये जो आ, आ, क्या कहते हैं साइकिल योजना या फिर पोशाक योजना या मिड डे मील उस समय नहीं हुआ करती थी जिस समय आप विद्यालय में पढ़ते थे या हम विद्यालय में पढ़ते थे। उस समय सिर्फ विद्यालय सिर्फ पढ़ाई का एक स्थान होता था जहां हम लोग पढ़ाई करने जाते थे। तो उस समय जो शिक्षा की क्वालिटी थी, जो टीचर्स होते थे वो, और आज जब हम स्कूलों में जाते हैं तो हम देखते हैं टीचर्स की क्वालिटी, उस पर क्या कहते हैं?
देखिए, उस टाइम एक सच्चाई ये भी है कि उस टाइम डर बहुत लगता था, टीचर पिटाई बहुत करते थे। अगर आप पढ़े नहीं, होमवर्क लेके जाते थे, नहीं टास्क पूरा करते थे तो हमारी पिटाई भी होती थी। लेकिन आजकल गवर्नमेंट ने ये लागू कर दिया कि आप किसी को एक टच भी नहीं कर सकते हैं, पिटाई नहीं कर सकते। खैर अभी करना भी नहीं चाहिए वो चीज़ के हम भी खिलाफ हैं, लेकिन आज के टीचर बस मुझे लग रहा है कि वो बस एक टाइम टेबल मिला हुआ है, उसको फुलफिल करना है। प्राइवेट्स में तो ठीक है, फिर भी निगरानी रखी जाती है, नज़र रखी जाती है, इसलिए मैक्सिमम लोग प्राइवेट
आलोक जी, हम टीचर्स की क्वालिटी पे बात कर रहे हैं कि जिस तरह से अभी आ, अब किसी शिक्षक से हम ये बात करते हैं कि भाई आप दिसंबर का स्पेलिंग लिखिए या आपके प्रधानमंत्री कौन है, आपके राष्ट्रपति कौन है, तो वो नहीं लिख पाते। इस इस पर मैं बात कर रहा हूँ।
<laughs> ये
अब जब अब जब शिक्षक की क्वालिटी अच्छी नहीं होगी तो हमारे बच्चे कैसे अच्छे पढ़ेंगे?
तो इसी के लिए तो कैसे बहाल कैसे हो रही है, इसकी प्रक्रिया क्या है,
जी।
ये मैं आपसे जानना
ये तो अब पंद्रह साल मान लीजिए ये सरकार रही और पंद्रह साल इसके बाद, तीस सालों से तो कम से कम हम भी देख रहे हैं, तो अब इसको जिम्मेदार किसको ठहराया जाए? पंद्रह साल उस पुराने को या पंद्रह साल इस नए को? अभी पंद्रह साल बनाम पंद्रह साल की लड़ाई चल रही है। हम ये कह रहे हैं वो पंद्रह साल ख़राब था, कुछ लोग कह रहे हैं ये पंद्रह साल ख़राब है। ये तो अब इस चुनाव में जनता ही तय करेगी।
तो मतलब आ, कुछ लोग तो वो पंद्रह साल दोहरा रहे हैं, लेकिन बार बार नीतीश कुमार वही पंद्रह साल पीछे जा रहे हैं और कह रहे हैं कि उदाहरण दे रहे हैं कि वो पंद्रह साल याद करिए और उनका पंद्रह साल, नीतीश कुमार का पंद्रह साल देखिए। वो कह रहे हैं कि उन्होंने महिला सशक्तिकरण के लिए काम किया है, वो क्राइम पर उन्होंने कंट्रोल किया है, जो स्थिति पहले थी उस पर काफ़ी अभी कमांड की गई है, स्थिति पहले से काफ़ी बेहतर है।
नहीं, मुझे तो नहीं लगता बिल्कुल भी कोई बेहतर स्थिति है। क्राइम तो आज भी हो रहे हैं, लगातार क्राइम इनफैक्ट बढ़ गए हैं इस पंद्रह सालों में। तो आप देखिए, पहले इतने गांव घर में हमारे यहाँ इतने बच्चों के साथ रेप नहीं हुआ करते थे या कोई चोरी डकैती इस तरीके की इतनी घटनाएं हमारे गांव में, गांव बहुत स्वच्छ था और बहुत साफ था। यहाँ पर क्या है, अपने दरवाज़ा भी हम खुला रखते थे तो एक विश्वास था, लेकिन शहरों में फिर भी डर लगा रहता था। लेकिन आज की स्थिति बहुत बहुत ज़्यादा बदतर है लॉ एंड ऑर्डर के लिए, क्योंकि यहाँ पे अगर कोई शिकायत भी करने हम थाना जा रहे हैं आज की डेट में, थानाओं की स्थिति तो और भी ख़राब हो रही है। पता नहीं क्यों आजकल तो मुझे लग रहा है थाने वाले जनप्रतिनिधियों का भी नहीं सुन रहे हैं। अब क्या कारण रहा नहीं रहा हो, हमारे सुशासन चाचा ने ऐसा, वो तो जग जाहिर है, सबको बोलते हैं कि भाई हम बहुत स्ट्रिक्ट लॉ एंड ऑर्डर कर रखा है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि यहाँ की हमारे पास भी कई लोग आते हैं अपनी शिकायतें लेके, प्रशासन उनकी शिकायतें पे बिल्कुल नज़रअंदाज कर रही है।
आलोक जी, आखिरी और सबसे अहम सवाल कि लौकहा से आप चुनाव लड़ रहे हैं, पहली बार आप चुनाव लड़ रहे हैं और काफ़ी साल बाद आप बाहर से अपने यहाँ आए हैं। राजनीति में आपका पहला कोई पुराना इतिहास नहीं रहा है, राजनीति का ये पहला आपका एक्सपीरियंस होगा। ऐसे में आपको क्या लगता है कि जिस तरह से लौकहा से आप चुनाव लड़ रहे हैं, काफ़ी दिग्गज आपके सामने में मुकाबले में हैं, आप अपने आप को कहाँ देखते हैं?
अभिजीत जी, पहले तो ये मैं बता दूं, मैं नया नहीं हूँ। 2002 में जब बाढ़ सुखाड़ की लड़ाई हुई थी और भितिहरवा आश्रम से पदयात्रा चली थी जंतर मंतर के लिए दिल्ली में, तो उस पदयात्रा में मैं
नहीं, मे, मेरा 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 आलोक जी, मेरा कहना ये था कि यहाँ के लिए आप नए हैं
यहाँ के लिए भी नया नहीं, यहाँ तो मेरा घर है, सब कुछ है, मैं हर साल आता रहा।
जी, राजनीति के लिए।
नहीं, राजनीति में भी नया नहीं हूँ। आप देखिए, नलकूप सत्याग्रह हुई थी, गर्दनी बाग से स्टार्ट थी, हर एक ब्लॉक प्रखंड में आप मेरे सोशल मीडिया पे जाएंगे तो आपको सारा इतिहास दिख जाएगा। और हमने बाढ़ सुखाड़ की भी नियंत्रण लड़ाई देने का काम किया है, जिसके कारण जब सदन में मेरे पिताजी थे तो छत्तीस करोड़ रुपये अलॉटमेंट भी हुआ था डीपीआर के लिए नेपाल और भारत के। तो ऐसा नहीं है नया हूँ, हाँ ठीक है, इलेक्शन पहला लड़ रहा हूँ, चुनाव में पहला लड़ रहा हूँ और मुझे इस बार पूरा विश्वास है कि इस बार युवा लोग अपना पार्टी और सिंबल को छोड़कर जो उनके साथ खड़ा रहेगा, जो उनके सुख दुख में खड़ा रहेगा, जो उनके हक हकूक के लिए लड़ सकता है, उसका साथ ज़रूर देंगे।
चुनाव आप पहला लड़।
मैं अपने युवाओं साथियों पर, अपने गार्जियनों पे बहुत भरोसा करके उतरा हूं और मुझे पूरा उम्मीद है कि वो मुझे एक मौका देंगे। अगर मुझे मौका मिलता है, उनका आशीर्वाद मिलता है, तो ये मैं उनका विश्वास टूटने नहीं दूंगा, इसकी मैं पूरी मतलब आपको गारंटी दे सकता हूँ इस चीज़ की।
जिस तरह से हम पिछले कई सालों के चुनाव को देखते हैं पीछे, तो हम देख रहे हैं कि देवेंद्र प्रसाद यादव जो पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे हैं, आपके पिताजी हैं, उनका एक वोट बैंक है, उनका एक बेस वोट बैंक है जो कहीं ना कहीं हर चुनाव में उनके साथ होता है। वो किसी भी दल में अगर रहे हैं तो वो उनके सपोर्ट में रहता है। आपको क्या लगता है कि उसका बेनिफिट आपको बिहार विधानसभा चुनाव में लौकहा विधानसभा क्षेत्र से मिलेगा?
देखिए, आज की डेट में मतदाता मालिक बहुत समझदार हो गए हैं, उनको कुछ अब ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, पिताजी का वोट बैंक रहा होगा, पर आज के यूथ अपना खुद फैसला करते हैं, वो बहुत चीज़ें समझते हैं, देखते हैं और अपना फैसला, अपना निर्णय, क्योंकि मैं बहुत गाँव में घूमा हूँ, तो यही है, पिता कहीं और हैं किसी पार्टी में, यूथ किसी और पार्टी में है। तो आजकल देखिए ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं, मुझे महसूस नहीं होती, और उनको खुद लगना चाहिए, उनको खुद लगता भी है इनफैक्ट कि उनके लिए क्या सही है और क्या गलत है। और मुझे पूरा विश्वास है कि इस बार युवा अच्छा फैसला लेगी। इसलिए मैंने आपको लास्ट टाइम भी कहा, इस बार पार्टी और सिंबल की तो बात ही नहीं है। इस बार ये देखा जाएगा कि क्योंकि पंद्रह साल और पंद्रह साल, तीस साल से मैं मानता हूँ लगातार ये लॉकडाउन में है। बिहार जो है वो लॉकडाउन में है, क्योंकि वो हम आगे बढ़ाना नहीं, बढ़ नहीं पा रहे। जहाँ तक रोज़गार की बात है, रोज़गार पे आजकल बहुत सारी राजनीतिक हो रही है। हमारे मोदी सरकार जब थी तो हमारे मोदी जी ने भी यही कहा था कि भाई दो करोड़ रोज़गार देंगे। हमारे एक तेजस्वी भाई हैं, उन्होंने भी कहा है कि दस लाख रोज़गार देंगे, लेकिन कोई रोड मैप नहीं बता रहा है कि आप कैसे देंगे, किस तरीके से देंगे। रोज़गार लगातार चीली, चीनी मिल बंद हो गया, सूता मिल बंद हो गया, इन सबको भी अगर ये सब ऑन हो चले तो रोज़गार अपने आप बढ़ेगा, पलायन रुक जाएगी बिहार से। लगातार यहाँ देखिए कोरोना काल में क्या हुआ, बहुत से लोग बिहार पैदल चल के, कितने लोग मर गए, 200 से ज़्यादा लोग की डेथ हो गई है, पैदल चल के बिहार आए, लेकिन आज रोज़गार नहीं है तो वापस दोबारा वो लोग चले गए। इसको सरकार को सोचना चाहिए इस बात पर। और बड़ा शर्मनाक ये स्टेटमेंट था कि ये मोदी जी का कि जिसको आना है वो अपने पैसों से आए और सरकार के पास कोई सुविधा नहीं थी।
सरकार के पास कोई सुविधा नहीं,
ये आ, बहुत शर्मनाक बात है। हमारे भाई हैं, हमारे माता-पिता हैं, हमारे इस ज़मीन धरती के आपको वोट देते, 40 लाख लोग आए और गए, अभी फिर से चले गए क्योंकि यहाँ कोई ऑप्शन नहीं है, रोजगार नहीं है यहाँ से। तो क्या यहाँ के लोग कैसे खाएंगे, कैसे पिएंगे? इसीलिए वो अपने काम करने के लिए वापस दिल्ली, पंजाब जाना पड़ा उन लोगों को। तो यहाँ पे होनी चाहिए, पलायन रुकना चाहिए।
तो मतलब आपको क्या लगता है कि जिस तरह से कोरोना काल में नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री हों या सुशील कुमार मोदी, जिस तरह से बयानबाजी उन्होंने किया कि उनके पास सुविधाएं उपलब्ध नहीं है, लेकिन अभी देखने को मिल रहा है कि जब उसके ठीक छः महीने के बाद चुनाव आया है तो उनका हेलीकॉप्टर, उनकी गाड़ियां चुनावी मैदान में है।
आप सेवेंटी टू थाउजेंड एलईडी कहाँ से? खेतों में मैंने देखा है, आम के गाछों में लगा हुआ है एलईडी, बैटरीज पे चला रहे हैं, क्यों? किसका भाषण सुनाने के लिए? एक व्यक्ति विशेष का भाषण सुनाने के लिए। और जहाज इतने हेलीकॉप्टर्स उतर रहे हैं, ये सब कहाँ से? इनके पास अब कहाँ से फंड आ गया एकदम से? कोरोना काल में भी आज मैं मानता हूँ, जो मेरे पिता ने लाल कार्ड बनाया था, दो रुपये किलो गेहूँ, तीन रुपये किलो चावल, उसके कारण आज गरीबों को कोरोना काल में, कोरोना से तो वो चौदह दिन में मरते, लेकिन भूख से तो वो पाँच दिन में मर जाते अगर ये लाल कार्ड आज नहीं रहता। आज बोरा से बोरा अनाज उठा के हमारे भाई लोग खा रहे हैं, तो ये कानून बनना भी देखिए कितनी
ये तो बिल्कुल बिल्कुल, ये तो देवेंद्र प्रसाद यादव जी की पूरी then है कि आज गरीबों को लाल कार्ड, पीला कार्ड जो मिला है और जिसका उसको उनको लाभ मिल रहा है। लेकिन जिस तरह से कोरोना काल में इस तरह से जो राजनीति हुई और अब हेलीकॉप्टर और ये एलईडी और वगैरह जो भी आप बता रहे हैं वो दिख रहा है सड़क पर, तो क्या लगता है कि जनता याद रखेगी इस बात को?
बिल्कुल, जनता इस बात को बहुत अच्छे से, बारीकी से, बहुत
क्योंकि चुनाव, क्योंकि चुनावी चुनावी सभाओं में या फिर कहीं भी इसकी चर्चाएं नहीं हो रही कि कोरोना काल में क्या हुआ और जनता को क्या मिला।
इसलिए तो मैं ये बता रहा हूँ आपको, इस बार ज़रूर जनता बहुत खामोशी से, आप देख लीजिए चुनाव का माहौल है, आपको लग रहा है जनता से आप सर्वे कर लीजिए, जनता बहुत खामोशी होकर देख रही है। और जनता, मुझे पूरा विश्वास है, इस बार जनता उसी को चुनेगी जो सच्चा और अच्छा और उनके सुख दुख में खड़ा रह सकता है, उसी को जनता इस बार आशीर्वाद देगी अपना और सदन में पहुंचाएगी जो उनके हक हकूक के लिए लड़ सके।
तो ये थे हमारे साथ आलोक कुमार यादव, जो जीडीएसएफ के लौकहा विधानसभा क्षेत्र के उम्मीदवार हैं और इनका स्पष्ट रूप से कहना है कि जिस तरह से मधुबनी जिले में उद्योग धंधे को बंद कर दिए गए हैं, जो यहाँ के रोजगार के साधन थे, चीनी मिल, सूता मिल और कई तरह की फैक्ट्रियां उसको बंद कर दिए गए, जिसके कारण आज युवा बेरोजगार हैं और दूसरे प्रदेशों के लिए पलायन कर रहे हैं रोजगार के लिए। लेकिन इनका ये कहना है कि अगर इनका, इनकी सरकार बनती है, इनको वोट मिलता है, इन्हें प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलता है लौकहा का, तो फिर ये युवाओं के रोजगार के लिए काम करेंगे। और इनका स्पष्ट विजन है कि कैसे लौकहा विधानसभा का विकास होगा, यहाँ के लोगों का विकास होगा, उस पर पूरी तरह से ध्यान देंगे जो इनके हक में होगा। बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए DTW 24 news और फिलहाल के लिए दीजिए मुझे इजाजत। नमस्कार।